कि अलो मेम साप यह आपका सभी अलेको नगे अगया मैं कब से इपका वेट कर रही थी खाना बनाने के लिए बैठे वी ती अरे आपके घर में इसलेंडर के लेट हुआ एग्या आपका जैसे मेंस जाया है मैं खट से लेकर आगया, आपके घर में सिलेंडर की कमी नहीं होने देंगों मैं अच्छा कितने पैसे होगा इसके? आपके अजार रुप्यों ये देखाँ अच्छा में सब, मैं चलता हूँ अरे हंकल जी सुनिये ना मैं ये बोल रही थी, आपके ती दूर से आयो और भार दूब भी बहुत हो रही है एक काम करें, आप बैठें, मैं कुछ ठंडा पीने के रहे लाती हूँ अरे नहीं मैं कहीं और पीलूँगा, आप परिशान मतो अरे नहीं नहीं अंकल जी भला एक लास पानी पुलाने में मैं कैसे परिशान हो जाओंगे, आप बैठें नहीं पानी लेकर आते हूँ कितने बहले लोग हैं, गरीब के बैशान नहीं समझते हैं अरे नहीं समझते हैं थेंकियू में सब्सक्राइब बहुत बहुत धन्यवाद आपका गला सूख रहा था मेरा अच्छा, फिर मैं जलता हूँ आपका अरे, अरे, मुझे, मुझे शचकर क्यों आ रहे हैं अरे अंकल जी, क्या होगा अपको, क्या होगा अपको चक्राओ अरे, अंकल जी, अंकल जी तो गया काम स्ते जो बिसे इस की ना जेव चेकर तुने स्रोरे पैसे इसके पास क्या छोड़ो हमारा तो काम हो गया ट्रिप का तो खर्चा ही निकल गये जारा अंकल जी अंकल जी गया यह तो अरे किया, यह तो आँख लग गये ती अरे अंकल जी क्या हो गया था आप तो सोई गये ते शायद आपके तबे ठीक नहीं है पता नहीं बेटब। नहीं जाने कैसे आंख लग गई हाँ अंकल जी आपना काम बहुत जादा करते हो और भार घर्म मी बहुत है शायद इसरे आपको नीज आ गई हो पर आप अपने ध्यान रखना हो आप बेटा आप रही कहर गो पर क्या करूं मेरे घर में न काम करने वाला कोई नहीं है इसलिए मुझे सिलेंडर खुदी डिलीवर करने पड़ते हैं ठीक बेटा मैं चलता हूं मुझे और भी सिलेंडर ड तो प्रिप का सारा खर्चा निकल जाएगा बेना मतलब की टैंशन लेजी थी मैं तो बगवान देता है नो जब भी चुपर फारके रेता है ऐसे सिलेंडर वाले आते रहे नो मेरे तो मुझ हो जाए बस अब जल्दी से ही आ जाए कि ते गुड़ नियूस दूंगी अरे, आगे हैं? हाँ यार यार ये कंपनी वाले मान बहुत काम करवाते हैं जा वो सब छोडू वैसे भी तुम्हारी ठकान का एलास्तौ हम ने ढूंड लिया है गौवा जा रहे हैं न है आम, मैं उसी बारे में तुमसे बात करने वाला था हाँ मुझे उसी बारे में तुम तो बजट की ना टेंशन मतलो, उसका नेलाज मैंने निकाल लिया है, रुगो. इतने सारे पैसे कहां से आये तुम्हारे पास नहीं आ रही का? पूरे बीस अजार हैं, और मेरी सेविंग्स हैं गे. लेकिन उनने तो मुझे आज से पहले इस सेविंग्स के अजे बारे में बताया ही नहीं था. और अगर तुम्हारे पास इतने सारे पैसे थे तो तुम्हें मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैं इतनी टेंशन में घूम रहा हूं. ये जानना तुम्हारा काम ने है, तुम्हा आम खाओ, गुटली अमद गिनो मैं देखता हूं को आज़ा साप, साप मेरे पैसे, मेरे पैसे, साप, साप, मेरे पैसे हरे भाई, कौन हो तुम, कैसे अड़वडी में अंदर घुसे आ रहे हो भी ना पूछे साप, मेरे पैसे रहे की, साप मेह दिन में, साप मेरे पैसे रहे हो अंकल जी, कहा हो खुसे आ रहे हो आप साप मेह न, मैं सुभ ह हहाँ था, मैडम का, सिलेंडर देने के लिए प्र उसके बाद में ने का पानी पीलो मैं पानी पिया और मेरे बाल फुम्हकों देने था में पर अछिस कर लिए दो Springsgil nem पैशे देने पड़ेंगे सांवागी देलाव हो अचा अधuição आप शान्त हो पहले आप ये बताओ कितने पैसे थे आपसे जखाउन तो दो इस ही है कि यह मेरे पैसे है, यही मैडम के पास पेसे हैं, अब कैसे बता सकते हैं कि यह की पैसे हैं? साब मैं हर 10,000 पर नोट में मार्किंग कर देता था तो इन पर भी मार्किंग होगी आप चेक कर लिजी साब गौरब तुम किसी की भी बातों पर यकीन कर लोगे क्या कल को ये कुछ और बोलेगा तुम वो भी मान लोगे ये पैसे मेरे हैं आप क्या हो गया, दिखा दो एक बार, इसका भी शक्तव दूर हो जाएगा और इसको पता भी चल जाएगा, कि ये पैसे इसके नहीं हमारे है देखो, देखो, साब मैंने खा था ना इस नोट अभी है और दस नोट बात भी देखो, साब, ये मेरे नोट है तुम सच सच बताओ मुझे बात क्या है ये इनसान जो भी बोल रहा है वो सब कुछ सच बोल रहा है इन नोटों पर ये निशान ये साफ सब बता रहा है कि ये पैसे तुम्हारे नहीं इसके है अब मुझे सच तुम बता रही हो या मैं खुद पता करूं तो और मैं क्या करती हमें गोवज आना था पर हमारे पास बजट ही नहीं हो पा रहा था इसी वज़े से मेरे को इसकी जेब से पैसे निकालने पड़ गए और मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ गलत क्या है बस अपनी खुश्यों का ही धियान रखा मैंने यारी का तुम्हें शरम भी आ रही है तुम्हें पता है तुमने क्या किया है अरे अपनी थोड़ी सी खुश्यों के लिए तुमने गरीब की कमाई छीन ली और वो कमाई जो की इसकी थी भी नहीं इसे ये पैसे अपनी अपनी एजेंसी में जमा करवाने थे और अगर ये प करिवार का गुजारा कर रहा होगा इतनी मुश्किल से और तुमने इसके पैसे चुरा लिए यारिकाप मुझे तुमसे यह उम्मिद बिल्कुल भी नहीं थी भाइसाब यह पैसे आपके हैं आप इने रखिए और अपनी बीवी की तरफ से मैं आपसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूं प्लीज इससे भी माफ कर दीजिए और मुझे भी आइंदा आपके आइंदा आपके साथ ऐसा कभी भी नहीं होगा और प्लीज आप है ना वसाइटी में यह बात किसी से मत बताइएगा हमारी बहुत बदनामी हो जाएगी निहारीका माफ़ी मांगो इन से मैं मुझे लगता है आपको पुलीस में इसकी शिकायत करी देनी चाहिए भाई साथ अरे नहीं नहीं यह क्या बोल रहे हो मांगते हूं माफ़ी नहीं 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 भाई साथ देखिए गलती तो सबसे हो जाती है मैंडम से भी गलती होगी और हाप लोग तो मेरी परिवा हो और वो बर्बाद होते हैं